साथियों, क्या बहुजन समाज पर ऐसे ही अत्याचार होता रहेगा? आज लगातार जिस तरह से दिन दहाड़े अभिषेक जाटव को जान से मारने की धमकी दी जाती है और अभिषेक जाटव जी इस पर पुलिस प्रशासन को संज्ञान देते हैं कि आप इसे संज्ञान में लीजिए मामला। बड़ी खबर है कि खबर पर बातचीत करेंगे। और ये तस्वीर देखिए, ये तस्वीर है अब्बास अंसारी की, जो मुख्तार अंसारी जी के पुत्र हैं। इन्हें अपने पिता के अंतिम संस्कार में जाने नहीं मिला। इस पर बातचीत करेंगे और आपको स्पष्ट तौर पर समझाएंगे ये किस पार्टी में है, आप इस पर अंदाजा नहीं लगा सकते हैं। देश की सबसे बड़ी पार्टी, अब आप लोग कुछ समझ गए होंगे, इस पर आगे बातचीत करेंगे। और चंद्रशेखर आज़ाद रावण को सिक्योरिटी मिली है आज, और अ, अ, जब आकाश आनंद को मिली थी तब तमाम लोगों ने कहा कि ये तो बीजेपी वाले हैं, इन्हें मिल जाएगी। और आज बड़ा सवाल उठ रहा है, लोग उठा रहे हैं। और बहन जी की रैली छोड़ दीजिए, उनका एक स्टेटमेंट तमाम लोगों के रैलियों के बराबर होता है। मैंने पहले भी बहुत सारी वीडियो में बात बता चुका हूं, जिस तरह से मुख्तार अंसारी की मौत हुई है, कुछ उनके परिवारजन या संदेह कर रहे हैं कि मौत नहीं यह हत्या है और उस पर जांच हो, इसलिए बहन जी ने जैसे ही यह मामला उठाया है उसकी जांच हुई है और स्पष्ट तौर पर रिजल्ट आने की देरी है। आपको बताएंगे, चिराग पासवान जी ने कहा कि आरक्षण की जरूरत ही नहीं है। सोचिए कैसा यार खेल है इस देश का, जो आरक्षण के बल पर आगे बढ़ जाते हैं उसके बाद वो कहते हैं अब आरक्षण की जरूरत ही नहीं है किसी को। कैसे आदमी हैं लोग। और उन तमाम खबरों पर बातचीत करेंगे। चलिए आज की वीडियो हम शुरू करते हैं। नमस्कार साथियों, मैं हूं पराग और आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। आज जो खबर वायरल है उन सभी खबरों पर बातचीत करना बहुत जरूरी है। अभिषेक जाटव बहुजन शायर के साथ साथ होने के साथ बहुजन मिशनरी भी हैं। बहुजन समाज के उन तमाम मुद्दों पर बातचीत करते हैं जो लगातार वायरल होती है। <clears throat> बहुजन समाज के उन सभी मुद्दों पर बात करते हैं जो गली गलियारों में चुपचाप बैठ जाती है, समा दी जाती है, दबा दी जाती है, उन पर वो आवाज़ उठाते हैं। एक तरह से कहा जाए तो भीम आर्मी, भीम सेना, जय भीम संगठन, उन तमाम लोगों का कार, मंजीत सिंह नौटियाल का कार, chandrashekhar Ravan का कार अभिषेक जाटव जी अकेले करते हैं। अभिषेक जाटव जी बहुजन शायर भी हैं, पहले बहुजनों की शायरी कहा करते थे और आज बहुजनों के हितैषी हैं, सबसे बड़े हितैषी। ना इन्हें किसी पार्टी से मतलब है, ना इन्हें किसी धर्म से मतलब है। ये इंसानियत और मानव धर्म का सबसे बड़ा हितकारी हैं। आपको बता दें, पार्टी से तो इनका बिल्कुल किसी पार्टी से नाता नहीं है, क्योंकि ये बहन जी को भी अपना मानते हैं। चंद्रशेखर, आकाश आनंद और अखिलेश यादव, वो तमाम जितने बहुजन के नेता हैं उन्हें अपना जरूर मानते हैं। और, और इनकी जो है, इनके आ, जान से इन्हें मारने की धमकी दी गई है। ये बड़ी खबर है। और सोचे चिराग पासवान जिसे आरक्षण मिल जाता है वो आगे बढ़ जाता है, उसके बाद वो दलित समाज, पिछड़े समाज को भूल जाता है। उसे कहते हैं उसे आरक्षण की अब ज़रूरत ही नहीं है और अपने आगे बढ़ने के बाद उन तमाम लोगों को भूल ही जाते हैं। बड़ी खबर की अगर हम बात करें तो मायावती जी के ट्वीट में उतना दम है जो तमाम लोग रैली करते हैं और कुछ नहीं करवा पाते, जनसैलाब धरना प्रदर्शन करते हैं तब भी नहीं करवा पाते। आज बहन जी ने जिस तरह से मुख्तार अंसारी पर हुई मौत व हत्या, इस पर संदिग्ध है मामला, आ, कुछ खास रिपोर्ट नहीं आया है, लेकिन बहन जी ने जो स्टेटमेंट दिया था उससे सरकार पर बहुत ज़्यादा असर पड़ा है। एक तरह से कहा जाए तो सरकार पूरा डर चुकी और उसको फॉरेंसिक जांच और तमाम प्रकार की जो जांच होती है उस पर सरकार ने भी मामला उठा दिया है कि इसकी जांच होनी चाहिए, आखिर कैसे मौत हो हुई है। परिवार वाले बेतहाशा हैं, भले ही सरकार की नज़र में वो गुंडा थे लेकिन परिवार की नज़र में वो परिवार थे और इस पर परिवार वालों ने भी जांच की जांच मांगी थी। तमाम बड़ी खबर सोचिए, जब आकाश आनंद को मिली थी वाई प्लस की श्रेणी की सुरक्षा तो तमाम दलित समाज के लोग जो अपने आप को तथाकथित अम्बेडकराइट कहते हैं वो लोग तमाम चंद्रशेखर रावण की तारीफ कर रहे थे। आकाश आनंद को बीजेपी का बी टीम बताते हुए कह रहे थे कि ये बीजेपी के बी टीम वाले हैं, इसीलिए इन्हें सुरक्षा मिल गई है। तमाम लोग बहन जी को अपशब्द कहकर इस्तेमाल कर रहे थे, लेकिन उन्हें ये बात नहीं कहना चाहिए, ये मत भूलना चाहिए कि बहन जी ही बहुजन समाज की पुरानी व सबसे अच्छी लीडर्स थी और हैं और रहेंगी। लेकिन ये बात शायद चंद्रशेखर आज़ाद रावण के कुछ कार्यकर्ताओं को हजम नहीं हुई और लगातार वो कह डाले थे। लेकिन आज जिस तरह से चंद्रशेखर आज़ाद रावण बिना कुछ पद पर रहते हुए, बिना किसी एक भी सांसद नहीं है, एक भी एमएलए नहीं है और ये अभी तक एक एमएलसी चुनाव भी नहीं जीत पाए हैं, लेकिन इन्हें वाई प्लस की सुरक्षा मिली है। तमाम लोगों ने अपनी अपनी इस पर भी राय रखी है, क्योंकि ये मामला थोड़ा संदिग्ध बन जाता है और इस पर यह मामला उठता है कि कुछ आप हैं नहीं, फिर भी उसके बाद सरकार आपको सुरक्षा दे रही है, तो कहीं ना कहीं दलित पिछड़े आदिवासी जो समाज हैं जिनके नेतृत्व मायावती जी कर रही थी, उनको ख़त्म करने की साजिश सरकार की तो नहीं हो सकती है। बहुत सारे लोगों ने अपनी अपनी राय रखी है। जैकी यादव से हम शुरुआत करेंगे। पहली खबर इन्होंने लिखी अब्बास अंसारी को लेकर के, मुख्तार अंसारी के पुत्र हैं। ये तस्वीर आप लोग पहले भी देखा, ये देखिए तस्वीर है मुख्तार अंसारी की, सॉरी मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी की। इसमें लिखा है कि यह अब्बास अंसारी हैं, ये मुख्तार अंसारी के बेटे हैं। कल मुख्तार अंसारी की जेल में मौत हो गई है। अब्बास अंसारी इस वक्त सुहेल देव भारतीय समाज पार्टी से विधायक हैं। अब आप यहाँ पर थोड़ा ध्यान लगाइए, यही यह वही सुहेल देव पार्टी है जो अभी उत्तर प्रदेश में बीजेपी के साथ, यानी कि जिस पार्टी से अब्बास अंसारी विधायक हैं वह पार्टी एनडीए गुट की पार्टी है, यानी आप कह सकते हैं कि मुख्तार अंसारी के बेटे अब्बास अंसारी एनडीए में विधायक हैं। राजनीति एक खेल है और हम जैसे लोगों के लिए भावनाओं का चक्रव्यूह, सोचिए। और मुख्तार अंसारी के मृत्यु पर अब्बास अंसारी को मिलने भी नहीं जाने दिया गया, सोचिए, आप कल्पना नहीं कर सकते। राम रहीम जी इतने बड़े दोषी हैं, उन्हें छः महीने में दो बार दो दो महीने की बेल, एक एक महीने की बेल मिल जाती है। मुख्तार अंसारी के मौत पर उनके बेटे की बेल मंजूर नहीं होती है। अखिलेश यादव जी आज तक दूसरा तीसरा दिन है मौत का, और ये तक नहीं कह पाए हैं कि मुख्तार अंसारी की मौत पर विनम्र श्रद्धांजलि कुछ भी जो भी उनका कहने का इच्छा होती नहीं कह पाए हैं, नाम तक नहीं ले पाए हैं। और कैसे मुसलमानों के हितैषी बनते हैं ये आप लोग भली भांति जानते होंगे। बहुत सारे लोगों ने अपनी अपनी राय रखी। कुछ लोगों ने कहा कि मुसलमान को सिर्फ और सिर्फ अखिलेश यादव अपना वोटर समझते हैं, इससे ज़्यादा उन्हें कुछ वैल्यू नहीं देते। अगर दूसरी खबर की बात करें तो रविंद्र जाटव ने वाई प्लस सिक्योरिटी के चंद्रशेखर रावण के ऊपर कुछ स्टेटमेंट दिया। उन्होंने लिखा कि बड़े भाई आकाश आनंद बीएसपी को वाई प्लस की सुरक्षा मिली तो भीम आर्मी के छोटे भैया लोग बीजेपी की बी टीम बता रहे थे बीएसपी को, अब भीम आर्मी चीफ को वाई प्लस की सुरक्षा मिली है तो हम स्वागत करते हैं। तुम लोग झूठ बोल रहे थे कि बीएसपी बी टीम, परंतु यह सिद्ध हो गया कि असली बीजेपी फॉर यूपी एजेंट तो चंदू भाई निकला। सोचिए, और इससे ये थोड़ा मामला सोचने वाला बन जाता है कि क्या कुछ पद पर बिना रहते हुए अगर वाई प्लस की सरणी वाली सुरक्षा सरकार मुहैया कराती है तो कहीं ना कहीं सरकार बिना फायदे के कुछ काम नहीं करती, आप भली भांति जानते हैं। इस पर आपकी राय जानना बहुत ज़रूरी है। ये स्टेटमेंट आप लोग देख लीजिएगा। मुख्तार अंसारी की मौत के बाद बहन जी ने जो जवाब दिया था, जवाब देने के बाद सरकार की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आया, जो खबर आई वो आपके सामने है। बहन जी ने जांच का विषय उठाया था और उस पर जांच भी होगी और कुछ जांच हुई है जिसका रिजल्ट आना बाकी है। लेकिन आपको बता दें बड़ी खबर कि क्या सरकार बहन जी से डर गई है या फिर एक राष्ट्रीय लेवल की पार्टी है इसीलिए इज्जत करती है। बड़ी खबर आपको बताएंगे कि चिराग पासवान बोले गैस सब्सिडी की तरह अमीर दलितों को छोड़ देना चाहिए आरक्षण। सोचिए, अब आरक्षण इन्हें गैस की सब्सिडी लगने लगी है, इन्हें अनटचेबिलिटी कहाँ रह गई है, भूल चुके हैं। गांव में इतनी ज़्यादा छुआछूत है उसको ये शायद भूल चुके हैं, आप कल्पना नहीं कर सकते। वो तमाम बड़ी खबर हम आपको बताएंगे जो लगातार वायरल है। मैं जो खबरें बताता हूँ किसी के जाति धर्म मजहब को ठेस पहुँचाने के लिए नहीं होता, लेकिन बहुजन समाज के पक्ष को रखने व उनको ऊपर उठाने के लिए मैं ज़रूर बातचीत किया करता हूँ। और इन्होंने कुछ और लिखा कि 2014 के Lok Sabha chunav में पहली बार बिहार से सांसद चुने गए चिराग पासवान ने यह भी कह दिया कि आरक्षण नहीं लेने का फैसला स्वेच्छा से होना चाहिए, ना कि जोर ज़बरदस्ती से। सोचिए, जिनको सुरक्षा नहीं मिल पा रही है, जिनको अभी आर्थिक व शैक्षणिक लाभ नहीं मिल पा रहा है, उन्हें आरक्षण की अब ज़रूरत भी नहीं है। ये चिराग पासवान का कहना है, जो खुद आरक्षण के कोटे से आगे बढ़ते हैं, आप कल्पना नहीं कर सकते। तो अभिषेक जाटव जी ने जो स्टेटमेंट, जो तहरीर दी थी, जो ज्ञापन दिया था पुलिस अधीक्षक को, वो मैं आपको सुनाता हूं कि आखिर उन्होंने क्या लिखा था उस अधीक्षक उस उस तहरीर में पुलिस अधीक्षक को देते हुए, क्योंकि अभिषेक जाटव को जान से मारने की लगातार धमकी मिल रही है। उन्होंने लिखा कि मेरे साथ दिनांक उनतीस तीन दो हज़ार चौबीस को दो घटनाक्रम हुए, जिसमें पहला घटनाक्रम शाम लगभग पाँच बजे जो जान से मारने की धमकी भरा एक फ़ोन कॉल्स आया। इस नंबर पर पंचानवे पचासी इक्कीस अस्सी बासठ नंबर से गोरखपुर से आया, जिसमें मेरे साथ साथ पुलिस को भी गाली दी गई, गंदी गंदी गालियाँ दी गई है। नीचे पूरी कॉल रिकॉर्डिंग्स है। और दूसरा, रात करीब साढ़े ग्यारह बजे मेरे घर के ही नज़दीकी, जिसमें असामाजिक तत्वों द्वारा मेरे साथ मारपीट करने का प्रयास किया गया और जाति सूचक शब्दों से अपमानित किया गया। घटना की पूरी जानकारी तहरीर में दर्ज है। घटना सरकारी स्ट्रीट सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड होंगे। नीचे जो कॉल रिकॉर्डिंग है मैं आपको सुना नहीं सकता हूँ, कुछ उसमें आप शब्द भाषाओं का इस्तेमाल है तो थोड़ा मर्यादित यूट्यूब है, इसीलिए मैं रखते हुए आप लोगों को यह बता दूं कि ये बड़ी खबर है, लगातार बहुजन समाज पर अत्याचार हो रहा है। और अगर आप लोग रिकॉर्डिंग सुनना चाहते हैं तो अभिषेक जाटव जी के आईडी पर जाकर सुन सकते हैं। आप लोग की इस पर क्या राय है, क्या प्रतिक्रिया, ये जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। मिलेंगे एक और खबर एक नए राजनीतिक मुद्दे के साथ, सामाजिक मुद्दे के साथ। तब तक के लिए जय भीम, नमो बुद्धाय।